मखाना सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें calcium, fibre, protein, iron, potassium, magnesium और phosphorus जैसे कई सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे लिए फ़ायदेमंद होते हैं। ये हड्डियों को मजबूत बनाने से लेकर वज़न घटाने तक फ़ायदेमंद होते हैं। लेकिन इतने फ़ायदों के बावजूद कुछ लोगों के लिए मखाने का सेवन नुकसानदायक भी साबित हो सकता है, जिनमें सबसे पहले नंबर पर आते हैं वे लोग जिन्हें किडनी में स्टोन की समस्या है। दरअसल मखाने में calcium भरपूर मात्रा में मौजूद होता है। इसके ज़्यादा सेवन से स्टोन का आकार बढ़ सकता है, इसीलिए किडनी स्टोन के पेशेंट मखाना ना खाएं। दस्त या डायरिया की समस्या से पीड़ित लोगों को मखाने का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें fiber भरपूर मात्रा में होता है जो मोशंस को बढ़ा देता है। ऐसे में इसका सेवन करने से दस्त की समस्या और भी बढ़ सकती है। जिन लोगों को लो ब्लड शुगर की समस्या हो उन्हें भी मखाने का सेवन करने से परहेज करना चाहिए। एक्चुअली में यह एक ग्लाइकोसेमिक फूड है जिससे यह शरीर में इंसुलिन लेवल को बढ़ा सकता है। जिन लोगों को अक्सर गैस की समस्या रहती है उन्हें भी मखाने का सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें fiber और protein प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये पचाने में बहुत ज़्यादा समय लेता है। ऐसे में इसका सेवन करने से गैस और ब्लोटिंग की समस्या बढ़ सकती है। जिन लोगों को किसी तरह की एलर्जी है उन्हें मखाने का सेवन नहीं करना चाहिए। एक्चुअली इसमें स्टार्च की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण शरीर में स्टार्च की मात्रा बढ़ सकती है, जिसकी वजह से एलर्जी और भी बढ़ सकती है। तो दुनिया में ज्ञान बहुत है और ज्ञानी तो उससे भी ज़्यादा, लेकिन काम का ज्ञान सिर्फ मैं ही दूंगी। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।